दोस्तों, मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है। इसका जो एरिया है वह है चार सौ सैंतीस स्क्वायर किलोमीटर। इतने एरिया में लगभग एक करोड़ चौबीस लाख से ज्यादा लोग रहते हैं, इसलिए यह दुनिया का one of the most dense populated city है। चूंकि मुंबई तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है तो इसके एरिया को ज्यादा बढ़ाया नहीं जा सकता, लेकिन यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके कम एरिया में ज्यादा लोग रहते हैं। अब जितने ज्यादा लोग रहते हैं उसी हिसाब से यहां पर नंबर ऑफ व्हीकल्स हैं, जिसके वजह से यहां पर एक्सट्रीम ट्रैफिक कंजेशन चारों तरफ देखने को मिलते हैं। लेकिन मुंबई में कुछ ऐसे लैंडमार्क्स हैं, यानी कि कुछ ऐसे बड़े क्षेत्र हैं जिनका डेवलप ही नहीं हो पाया है, वह अनडेवलप्ड हैं। उसी में से एक है Mira Bhayandar. इसका कारण है लैक ऑफ रोड connectivity. खास करके Mira Bhayandar का यह जो वेस्ट साइड है, यहां पर रोड connectivity नहीं के बराबर है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाज से देखा जाए तो यहां से गुजरती है एक वेस्टर्न रेलवे लाइंस जो मुंबई से होते हुए विरार को जाती है, जो कि ओवर क्राउडेड रूट है। इसके अलावा Western Express Highway है जो यहां से ऐसे होकर जाती है, जो दहिसर से 9.7 किलोमीटर इस हाईवे से पड़ता है। ट्रैफिक की समस्या इस रूट पर बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से इस दूरी को कवर करने में 50 मिनट से लेकर 1 घंटे तक का समय लगता है। लेकिन अगर आप यहां मैप में देख पाएं तो दहिसर वेस्ट और Bhayandar के बीच में लगभग 5 किलोमीटर की ही दूरी है और इस 5 किलोमीटर की दूरी को तय करने के लिए घूम कर जाना पड़ता है, जिसमें 1 घंटे का समय लगता है। इस कारण से यह जो पूरा Mira Bhayandar का वेस्ट साइड है अनडेवलप्ड है। इन सबको देखकर एक link road बनाने का प्रपोजल दिया गया जो दहिसर वेस्ट से कनेक्ट करेगा Mira Bhayandar वेस्ट को और आगे विरार तक चला जाएगा। इस रोड लिंक में दहिसर वेस्ट से Bhayandar वेस्ट को जोड़ने के लिए एक ब्रिज बनाया जाएगा और उनके बीच की दूरी रह जाएगी मात्र 5 किलोमीटर की और इसको केवल 3 से 5 मिनट के भीतर तय कर लिया जाएगा। इसको बनाने के लिए अक्टूबर 2022 में टेंडर जारी किया गया। कुल 9 कंपनियों ने बिड सबमिट किए, जिसमें से 3 कंपनियां शॉर्टलिस्टेड हुई। K Kumar infra project limited, Larsen and Toubro और Afcons infrastructure limited. Larsen and Toubro को Dahisar-Bhayandar Bridge बनाने का प्रोजेक्ट अवार्ड हुआ। इस प्रोजेक्ट में 4.5 किलोमीटर लंबा ब्रिज बनाया जाएगा जो दहिसर वेस्ट को Mira Bhayandar वेस्ट से कनेक्ट करेगा और travel time को 45 मिनट कम कर देगा। मतलब जहां पर 50 मिनट से 1 घंटे का समय लगता था, ब्रिज से केवल 5 मिनट का ही समय लगेगा। ब्रिज में 2 कैरेजवे होंगे, मल्टी लेवल इंटरचेंज दहिसर और Bhayandar दोनों तरफ होंगे, जहां से स्मूथली एंट्री और एग्जिट कर सकेंगे। दोस्तों, यहां बताते चलें कि Mira Bhayandar मुंबई के फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटी में से एक है। यहां की पॉपुलेशन लगभग 15 लाख है। इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए एस्टिमेटेड है कि लगभग 10 लाख लोग पर डे Mira Bhayandar से होते हुए मुंबई आते हैं और जाते हैं बाय रेलवे और Western Express Highway से। तो इन रूट से लगभग 35% ट्रैफिक शिफ्ट हो जाएगी नए link road पर और Mira Bhayandar के लोग डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएंगे दहिसर होते हुए मुंबई के लिए।
तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए ज्ञानवर्धक वीडियो में। वीडियो से नॉलेज मिला तो लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।